Guys welcome back to our YouTube channel engineer mind. तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम लोग general engineering का क्वेश्चंस कवर करेंगे। जैसे हम लोग Per day करते हैं general engineering का सिविल, इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल के लिए जो syllabus दिया गया है JSSC and bpsc ae के लिए, तो Jssc je and bpsc ae का जो अपकमिंग एग्जामिनेशन में उसमें ये क्वेश्चंस बेनिफिशियल एंड इम्पोर्टेंट है। कई क्वेश्चंस ऐसा है जो कि लास्ट टाइम्स पूछा भी गया है प्रीवियस ईयर्स में, तो आप ये सारे क्वेश्चंस कवर कर लो और पूरा वीडियो को देखो ताकि आपका जो syllabus है general engineering का वो कवर हो सके। तो हम लोग डिस्कस करेंगे। डिस्कस करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि इंजीनियरिंग जॉब से रिलेटेड जितनी भी जॉब अपडेट्स हो and bpsc ae and jssc je and कोई भी स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन या स्टाफ सिलेक्शन कमीशन किसी भी स्टेट की, और उसमें Jssc je की तरह syllabus पूछा जाता है general engineering का, तो वो आपको कवर हो सके। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। जैसे Per day स्टार्ट करते हैं multiple choice questions objective type, उसी टाइप से आज भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा है, in plane table survey the operation which must be carried out is, option है रिसेक्शन, ओरिएंटेशन, इंटरसेक्शन। तो करेक्ट ऑप्शन जो होगा वो ओरिएंटेशन हो जाएगा। तो सबसे पहले आपको बता दें कि plane table survey क्या होता है। Plane table survey में अगर कोई इंटीरियर डिटेल्स हम लोग करते हैं तो इसमें मैक्सिमम जो होता है वो फील्ड वर्क में ही हो जाता है और ऑफिशियल वर्क इसमें बहुत कम होता है। तो पेपर वर्क जहाँ पर हम लोग देख रहे हैं, जिस पॉइंट पे हम लोग सर्वे कर रहे हैं, जिस लोकेशन पे, वहाँ पर उसको देख करके सारा कुछ इंटीरियर डिटेल्स फिल कर दिया जाता है। तो इसमें जो भी है तो ऑफिशियल वर्क कम होता है और फील्ड वर्क इसमें ज़्यादा होता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा गया इन plane table survey और principle of plane table surveying जो होता है वो पैरेललिज्म होता है। आगे हो सकता है क्वेश्चन आए इससे रिलेटेड, तो जैसे ही क्वेश्चन आएगा हम लोग वहाँ भी डिस्कस करेंगे कि पैरेललिज्म क्या होता है। तो यहाँ पर ओरिएंटेशन के बारे में बतलाएगा। तो ओरिएंटेशन क्या होता है, जैसे अगर plane table surveying हम लोग कर रहे हैं तो कोई एक फिक्स स्टेशन लेते हैं और यहाँ पर ट्राइपॉड के साथ इसको फिक्स करते हैं plane table को, तो यहीं ये मेरा फिक्स्ड स्टेशन हो जाता है। लेकिन इसी के रिस्पेक्ट में, इसी के पैरेलल में कई जगह जो भी हम लोग सर्वे करते हैं, पॉइंट लेते हैं, कंसीडर करते हैं, तो इसके पैरेलल में ही होता है। ये वाला पॉइंट, पॉइंट ए के पैरेलल में सारा पॉइंट हम लोग कंसीडर करते हैं। तो ये जो सारा प्रोसेस होता है वो क्या कहलाता है, ओरिएंटेशन। और ये मेथड जो करने का मेथड है इसी को हम लोग बोलते हैं पैरेललिज्म। तो आपको ओरिएंटेशन एंड पैरेललिज्म दोनों समझ में आ गया होगा। बिना ओरिएंटेशन का हम लोग plane table surveying नहीं कर सकते हैं।
तो principle of plane table surveying parallelism होता है और ओरिएंटेशन में जो हम लोग एक स्टेशन के पैरेलल में सारा वर्क करते हैं उस मेथड को हम लोग पैरेललिज्म बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the working edge of the alidade is known as, option है fiducial edge, bevelled edge, parallel edge. तो इसका करेक्ट आंसर होगा ए, फिड्यूशियल एज। तो एलिडेड का हम लोग यूज कहाँ करते हैं, ये हमने surveying का जो डिस्क्रिप्टिव टाइप जो लेक्चर हम लोग ने पढ़ाया था वो चैनल कंटेंट में भी अवेलेबल है, आप देख सकते हो। और एलिडेड का मेनली जो यूज किया जाता है तो वो साइट ऑफ ऑब्जेक्ट करने में किया जाता है। ऑब्जेक्ट का जो साइट होता है वो करने के लिए हम लोग एलिडेड का यूज करते हैं, साइट ऑफ ऑब्जेक्ट। तो यहाँ पर पूछा गया working edge of the alidade is known as, तो ऑप्शन होगा correct fiducial edge. Next question हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the north line of the map is marked on the, option है right hand bottom corner, left hand top corner, right hand top corner. तो करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, राइट हैंड टॉप कॉर्नर। जो हम लोग नॉर्थ लाइन, जैसे ये plane table है और यहाँ पर सीट रखते हैं और मेजर करते हैं, तो इस जगह पे हम लोग नॉर्थ लाइन टॉप कॉर्नर पे टॉप कॉर्नर पे मार्क करते हैं। तो वही चीज़ पूछा गया राइट हैंड टॉप कॉर्नर, तो थर्ड का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। Next question, the U fork and plumb bob are required for, तो यू फोर्क एंड प्लम्बोब किस लिए यूज करते हैं, ये क्वेश्चन bpsc ae में पूछा गया है। तो सपोज ये plane table है और इसको किसी एक स्टेशन पर फिक्स्ड किया गया है, लेकिन फिक्स्ड करने से पहले हम लोग क्या करते हैं, लेवलिंग करते हैं, सेंटरिंग करते हैं और भी बहुत सारा ऑपरेशंस होता है। तो लेवल जो करते हैं हम लोग वो स्पिरिट लेवल से करते हैं और U fork and plumb plumb bob जो रहता है तो यहाँ पर हम लोग रख करके और इसको यहाँ से सेंटरिंग करते हैं और यू फोर्क के हेल्प से देखते हैं कि ये सेंटर सही हुआ या नहीं हुआ। तो इसका जो मेन पर्पस है यू फोर्क एंड प्लम्बोब का, तो ये हम लोग सेंटरिंग करने के लिए इसका यूज करते हैं। तो फोर का करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, सेंटरिंग। ये सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं exam of view JSSC JE and BPSC AE का जो अपकमिंग एग्जामिनेशंस है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ताकि general engineering से रिलेटेड जितनी भी syllabus है वो आपके कवर हो सके। और जैसे ही हम लोगों का general engineering का syllabus कवर होगा तो हम लोग फिर ब्रांच पेपर भी कवर करेंगे और बहुत सारे वैकेंसीज बीच में जैसे जैसे आते रहेंगे मैं आपको अपडेट भी देते रहूँगा। तो यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, inaccessible points may be located by the, तो ऑप्शन है resection method, intersection method, radiation method. तो करेक्ट ऑप्शन जो होगा वो बी हो जाएगा, यहाँ पर पूछा गया इंटरसेक्शन मेथड जो होगा इनएक्सेसिबल पॉइंट के बारे में पूछा गया। तो जब भी हम लोगों को इनएक्सेसिबल पॉइंट्स के बारे में पूछा जाता है तो हम लोग इंटरसेक्शन मेथड यूज करते हैं। जो <clears throat> प्लेन टेबलिंग का तीन मेथड होता है, इंटर चार मेथड होता है, रिसेक्शन, इंटरसेक्शन, रेडिएशन एंड अभी एक याद नहीं आ रहा है, सॉरी। तो हम लोग नेक्स्ट देखते हैं इनएक्सेसिबल पॉइंट में be located by the resection method, intersection method and radiation method है। तो इंटरसेक्शन मेथड को हम लोग इनएक्सेसिबल पॉइंट जब भी लोकेट करना आता है तो इंटरसेक्शन मेथड यूज करते हैं। और रिसेक्शन मेथड जो होता है तो उसमें हम लोग रीन्यू मीन्स अगर कोई नया स्टेशन लोकेट करना रहता है तो हम लोग रिसेक्शन मेथड यूज करते हैं। तो यहाँ पर पूछा गया इनएक्सेसिबल पॉइंट में be located by intersection method, तो इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the accuracy with which the instrument station can be established is known as the, तो ऑप्शन है strength of fix, strength of accuracy, strength of solution. तो इसका करेक्ट ऑप्शन जो होगा वो ए हो जाएगा, स्ट्रेंथ ऑफ फिक्स, क्योंकि जो हम लोग एक्यूरेसी के साथ इंस्ट्रूमेंट स्टेशन को इस्टेब्लिश करते हैं तो उसमें हम लोग स्ट्रेंथ ऑफ फिक्स के लिए करते हैं और स्ट्रेंथ ऑफ फिक्स के नाम से वो जाना जाता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the principle of plane table is. अभी हमने बतलाया था कि प्रिंसिपल ऑफ plane table क्या होता है। तो प्रिंसिपल ऑफ plane table जो होता है वो पैरेललिज्म होता है। पैरेललिज्म मीन्स मैंने बतलाया कि कोई भी स्टेशन एक फिक्स किए जहाँ पर ट्राइपॉड के साथ plane table को हम फिक्स किए और उसी के रेफरेंस में हम लोग पैरेलल लेते जाते हैं सारे पॉइंट, तो ये मेथड जो है वो ओरिएंटेशन कहलाता है। और जो हम लोग मेथड यूज करते हैं इसके पैरेललिज्म में हर एक पॉइंट के पैरेलल में, तो उसको हम लोग पैरेललिज्म बोलते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, principle of plane table is parallelism. तो यहाँ पर जो एक मेथड था इनएक्सेसिबल पॉइंट में भी लोकेटेड बाय दी, तो चार मेथड होता है plane table surveying करने का, एक resection, intersection, radiation and traversing, चार मेथड होता है। वो उस टाइम थोड़ा होच पोच हो गया था। तो रिसेक्शन मेथड में हम लोग जो लोकेट करते हैं तो वो रिन्यू अगर कहीं पर नया पॉइंट हम लोग को लोकेट करना होता है। इंटरसेक्शन में इनएक्सेसिबल पॉइंट को लोकेट करते हैं। तो चार मेथड होता है, resection, intersection, radiation and traversing.
तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोगों का एट क्वेश्चन एट नंबर था, the principle of plane table is parallelism होता है, ये हमने बतला दिया कैसे होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the plane table map can not be plotted to a different scale as there is no option है long log book, level book, field book. तो एट का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। फील्ड बुक अगर नहीं रहेगा तो हम लोग जब plane table में मैपिंग करते हैं तो डिफरेंट स्केल पे तो हम लोग मेजर नहीं कर सकते हैं जब अगर फील्ड बुक नहीं रहेगा तो। तो ये सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है और आप इसको अच्छे से करो और वीडियो को एंड तक देखो ताकि जो syllabus है आपका वो कवर हो सके। बहुत सारा ब्रांच पेपर में भी ये क्वेश्चंस पूछा जा सकता है और हम लोग फिर करेंगे इलेक्ट्रिकल पार्ट भी एंड मैकेनिकल पार्ट भी। अभी कुछ रीजन से हम लोग सिविल पार्ट ही सिर्फ कवर कर रहे हैं, इसके बाद हम लोग ब्रांच पेपर भी कवर करेंगे। क्वेश्चन है the strength of fix is bad if the plane table station is taken outside the great triangle, on the circumference of the great triangle, inside the great circle. तो नाइन का करेक्ट आंसर होगा B, on the circumference of the great circle. तो करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, लेकिन कैसे होगा वो समझना जरूरी है। The strength of fix is bad, strength of fix bad हो जाएगा plane table का स्टेशन जो है, अगर जैसे ये सर्कल है, ग्रेट सर्कल है और इसका सरकमफ्रेंस पे हम लोग इसको कंसीडर करते हैं स्ट्रेंथ ऑफ फिक्स को, तो इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the three point problem can be solved by option है tracing paper method, Bessel's method, Lyman's method, all the method. तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो ऑल दी मेथड, सारे मेथड्स हम लोग यूज करते हैं थ्री पॉइंट प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। तो इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। ये भी करते हैं, ये और ये तीनों मेथड करते हैं, तो करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। The size of the plane table is, plane table का साइज कितना होता है, जो plane table हम लोग यूज करते हैं ट्राइपॉड स्टैंड पे फिक्स करते हैं, ड्राइंग सीट इस पे रखते हैं और प्लॉटिंग करते हैं जो फील्ड वर्क में जा करके, तो इसका साइज कितना होता है, तो इसका size six hundred M M into seven fifty M M. तो आपको सेंटीमीटर में भी दिया जा सकता है, तो sixty into seventy five centimetre होगा। तो आपको बस यूनिट पे ध्यान रखना है। तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो बी हो जाएगा। Next question, intersection method of detailed plotting is must suitable for forest, urban areas, hilly areas, plains.
जो पूछ रहा है कि इंटरसेक्शन मेथड है, तो इंटरसेक्शन मेथड जब भी हम लोग यूज करते हैं तो वो हिली एरियाज के लिए यूज करते हैं, क्योंकि इनएक्सेसिबल पॉइंट हम लोग यूज, हद से ज़्यादा पॉइंट अगर यूज करेंगे तो हिली एरिया में ही होगा, कहीं पर ज़्यादा अनडुलेटिंग एरिया है, कहीं पर फेयरली एरिया है, तो इस कंडीशन में हम लोग हिली एरिया के लिए इंटरसेक्शन मेथड यूज करते हैं। तो ट्वेल्व का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है the two point problem is a method of, option है resection, orientation, resection and orientation, none of the above. तो तेरह का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। रिसेक्शन एंड ओरिएंटेशन दोनों का मेथड टू पॉइंट प्रॉब्लम है, दोनों मेथड टू पॉइंट प्रॉब्लम का मेथड है, तो इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, an alidade is used in plane table surveying for, option है centering, orientation, drawing lines, none of the above. तो इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, ड्राइंग लाइंस। और एलिडेड का हम लोग यूज करते हैं लाइन को ड्रॉ करने के लिए। तो फ्रेंड्स हम लोगों का क्वेश्चंस कंप्लीट हो चुका है general engineering का। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और अगर इस वीडियो में कोई कन्फ्यूजन है को-, कोई भी क्वेश्चंस में तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, या फिर हमारे चैनल कंटेंट में अवेलेबल है इन सारे क्वेश्चंस का डिस्क्रिप्ट, डिस्क्रिप्टिव टाइप, तो आप वहां भी जा कर के देख सकते हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही, फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।